जय श्री राम प्रेमी भक्तजनों, साधकों के लिए ये 7 बातें परम आवश्यक हैं, ध्यान से सुनिएगा प्यारे भक्तों। नंबर 1, धन दौलत की कामना से संसार का काम करने पर मन संसार में ही लग जाता है, इसलिए संसार के काम बड़ी ही सावधानी से केवल भगवान प्राप्ति के उद्देश्य से करने चाहिए। नंबर 2, संसार के पदार्थों और सांसारिक विषयी मनुष्यों का संग जहाँ तक हो कम करना चाहिए। सांसारिक विषयों की बातें भी यथासाध्य कम ही करनी चाहिए। नंबर 3, किसी दूसरे के दोष को नहीं देखना चाहिए। स्वभाववश दिख भी जाएं तो बिना पूछे बताने नहीं चाहिए। नंबर 4, सब में निष्काम और समभाव से प्रेम रखने का अभ्यास करना चाहिए। नंबर 5, निरंतर नाम जप के अभ्यास को कभी भी किसी भी स्थिति में नहीं छोड़ना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात है ये। उससे जिस काम में रुकावट आती है उसे ही छोड़ देना उचित है। परम हर्ष और प्रेम से सदा सर्वदा भगवान का भजन होता रहे, नाम जप होता रहे, तो फिर भगवत दर्शन की भी आवश्यकता नहीं। भजन का प्रेम ऐसा बढ़ जाना चाहिए कि जिससे शरीर का भी ज्ञान न रहे। स्वयं भगवान पधार कर चेत कराएं तो भी सुतीक्ष्ण की भांति प्रेम समाधि ना टूटे। नंबर 6, इन सब साधनों की शीघ्र सिद्धि के लिए इंद्रियों का संयम करके तत्परता से अभ्यास करना चाहिए। इसके लिए किसी बात की भी परवाह न करनी चाहिए, शरीर की भी नहीं। नंबर 7, शरीर में अहंकार होने से ही शरीर के निर्वाह की चिंता होती है, इसलिए यथासाध्य शरीर रूपी जेल में जानबूझकर कभी प्रवेश नहीं करना चाहिए। तो प्यारे भक्तों, आज हमने आपको ये 7 बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताई हैं जो कि हर साधक के लिए ज़रूरी हैं। तो आप इनको अपने जीवन में उतारने का प्रयास अवश्य ही कीजिएगा प्रेमी भक्तों। तो आज के लिए इतना ही। जय श्री राम प्यारे भक्तों।